नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर नभम लेर कोटला चुंगी के नज़्दीक तेज रफ्तार स्कॉर्पियो गाडी ने अक्तिवा सवार दो व्यक्षियों को मारी टक्कर दोनों की हुई मौद सब्डिविजन तलवंडी साबो के गाउं गाटवाली में एक युवक में फंदा लगाकर की आदमत्या दो बार आईलिक्स में सेल होने से था परेशा जो जार सिंग नगर में मोटल साइक्ल सवार दो नौजवान एक महिला के कान की बालिया जपचकर हुए फरार पुलिक्स चांट में ज़िए और अब हल चल विस्तार से पंजाब में सड़क द्रुगटनाय लगातार बढ़ती ही जा रही है और आए दिन कई कीमती जाने मौत के मूँ में जा रही है ऐसा ही एक ताजा मामला सामने आया है नाबा मलेर कोटला चुंगी के नजदीक जहां एक तेज रफतार स्कॉर्पियो गाड़ी ने एक्टिवा सवार दो व्यक्तियों को टक्कर मार दी जिसमें एक्टिवा सवार एक व्यक्ति की मौके पर ही मौत होगी जबकि दूसरा व् उफचार हे तो भरती करवाया गया लेकिन उसने भी दम तोड़ दिया ये दोनों प्रवासी मजदूर थे जिनके परिवार का रो रोकर बुरा हाल हो गया है तो वहीं कार चालक मौके से फरार हो गया नाभा से हल्चल के लिए राहुल खुराना की रिपोर्ट थोड़ा जाओ चीक सीगे सुड़क देशिए सहां जा लेंदेशी के असी जदी एक ताम आपनी गड़ी देविचे बिठेया कि हॉस्पिटल देविच लेके ते उधे विचो एक दीद्या डेथ होगी किता अक्सपैर हो गया दूसरे भी नाज उकालत देविच ये होया ज चूंगी थे जड़ी नाबा मरेक उटा रोड़े पर चूंगी आना ओं मोड तो पहला होया तो जाए किस किस की टेथ होई है रामपाल की संतराम की कैसे पता ना मेरे को पता नहीं वाव जी एक्टिवा थे थे हां मैं तो घर पे था है मेरे कोश पसान आपको किसने बताया अब एक आदमी दो आदमी आए थे हां से बिरो को पता काये ते सबजी मारे किसके साथ हुआ है एक्सिदेंट पतल है गाडी के साथ जाए तो यह काम क्या करते थे जाए तो यह अपनी दुकान लगाते सब जबाशी मूब ली की और मैं तो जैंट अबने कि चक्कर पकड़ आते गेड़ आते रहती है तो जब फिल्शा भीर कोर्ड़ एक ब्रॉड डर अब गाट अजिक है दूसरा सभी को आया सिगा तो फ्रेक्टर सी ट्विस्टेट सी तस्विश्टेट पूरा ट्रीटमेंट किता बटी ओं से ल्चन दाए विदिन 15 मिनटस ऑफ ट्रीक्मिन सब डिवीजन तलवंडी साबों के गाउं गाट वाली में विदेश जाने के लिए आइलेट्स कर रहा एक नौजवान दो बार फेल हो जाने के कारण इतना परिशान हो गया कि उसने खेत में फंदा लगा कर आत्मत्या कर ली मिली जानकारी के मताबिक मृत्तक नौजवान ने फौज में भरती के लिए भी कोशिश की थी पर वे काम्याब नहीं हो सका जिस कारण अब उसने विदेश जाने के लिए आइलेट्स की तैयारी करनी शुरू की थी मृत्तक का पिता एक गरीब किसान है जिसके सिर पर काफी करजा भी है नौचवान द्वारा की गई आग मत्या के कारण पूरा परिवार सदमे में है पारिवारिक सदस्यों और गावासियों के मुताबिक मृतक रात आट बचे से घर से गायब था पारिवारिक सदस्यों उसकी तलाश कर रहे थे और सुबह खेत में बने कमरे में उसकी लाश लटकती हुई मिली वही पुलिस ने धारा 174 के तहत मामला दर्जकर शव का पोस्ट मातम करवा कर शव को परीजनों के हवाले कर दिया है करके पारे तो क्लियर नहीं हुई आर्थ परेशान नी करके टेंक्शन चलेंदा सी इनकरे लू मुझबूरियां करके कल रात दस्क वजे अपने खेट ट्यूवल आले कोठे देविच जाके पहाले के सुसाइड कर लिया बहुत मंदबाग इकट नहीं बेहत गरीब परवार है असी अपना सरकार पास होते प्रशाइशन पास मंग कर दें अभी इना गरीब बंद्यां दी बच्चा तो देखो इना तो कोड़ चला गया पर इना दी जिन्नी को बदोबाद हो सारी को बित्ती से तब किती जावे पर द्यान जो पता करें पैंट चला उसमेंट करी पास है रस्ता पाया है गल्देव चेंट किका देश्रकार सारी पर दी सोगदा महोला यह बहुत मारा होया शरकार तो मंग कर देव आर्थ माद्द कर इया वे ना दी जी हाई की ना सी सुदा बच्चे दू कर दी पिसंग जी की लाग जाजा जाए पर दाजी मिन्टा देख जुजार सिंगर नगर की गली नंबर चार और तीन में दो मोटर साइकल सवार नौजवान गली में बैठी एक महिला के कानों से बालिया जपटकर फरार हो गए इस समंद में जानकारी देती हुए लोगों ने बताया कि एक मोटर साइकल पर सवार दो नोजवान आए और दुकान में से बिस्कित लेने की बात करने लगी इस दुरान उन्होंने गली में ही बैठी एक महिला की कान की बालिया जपटली और मोके से फरार हो ग इतने पीछे खीच के भाज गये और नाल थाने अजये लेका ठाना भी नेटी के यहां हां क्या कर रहे थे आप बैठे पर बैठे थे तो आधू कर लाए थे श्कान हैं मोटर साइकल पर आया है जों इस बाली चितने दोले गी तोले बारे कि तोले किती हैं पर चार बटा तेन नंबर गली ती कटना है इते हैं अचानक दो मुड़े आए ओपहला इदर दी आये ने चार नंबर में वी दी आये ओदर दी गया हां के दुवारे आके ते खड़े ने ते खड़े हो के जगां चो कोई सोधापत्ता मंगया गा ते ना लेडिजनाल बैठक दो बाद एक मुंड़ा मुंड़ा तो उत्र आए गाया ऊतर के ना भी आप लर्टी जैकेट पाई अपने नभी आपि जैकेट पाई भी एग रिगा कोका कोला ल दी जैकेट पाई भी आए दुन नौजवान मुंड़े ने गल चे मफलर लंकाए वा इक ने मूट नाभ जीरा शराव फैक्टरी को लेकर मुख्यमंत्री भगवंतमान का बड़ा ब्यान सामने आया है मुख्यमंत्री ने कहा है कि उनकी और से फैक्टरी को बंद करने के आदेश जारी कर दिये गए हैं पंजाब की आबो हवा को किसी को भी खराब नहीं करने दिया जाए इस कारण कानूनी माहिरों के साथ विचार विमर्ष करने के बाद लोक हित में एक बड़ा फैसला लिया गया है उन्होंने कहा कि भविश्य में भी जो कोई वातावरन को बिगारने की कोशिश करेगा उसे बक्षा नहीं जाएगा सासिकाल जी मैं तो अड़ापना पगो अन्तमान पंजाब दा पानी पंजाब दी हवा ते पंजाब दी तरती दी शुद्ता ले ते लोक हित्ता नू ते आंच रख दे हुए ते कनूनी माहरानार सलाम अश्वरा करनतोबाद सरकार होने इस पोजिशन चाहेगी कि अज मैं अलान करदां कि मालब्रो कंपणी जेडी जीरा दे विच्च है श्राफ एक्टरी उन्हों तुरंत प्रभावते बंद करन दे निर्देश जारी कर देते गए तो विख दे विच्च भी जे कोई कनूनी हथ चलोगा पामें जि पामें हो पुलूशन ना सवंदत कनून होन माइनिंग ना सवंदत होन ट्रांस्पोर्ट विवागनार होन जिड़ा भी कनून होवे गवर्मेंट बनाया जे उन्हों कोई हाथ चलोगा जब पंजावदे बातावर्न नू जान बुझ के जा अपनें किसे स्वार्थ लेई ज रुक्सान पुचा होगा पामें जिन्ना मर्जी वड़ा बंदा होवे उन्हों बक्षियानी जाओगा मैं एक वरी फेर एदस्वना चौना के वातावरंदी शुद्ता लोगें तानुतियां अंच रख दे होए कि कनूनी महारांदी रायतोबाद फैसला होया है कि मार्बरो कंपनी जीरा बेखे जड़ी है शरावदी फैक्टरी उनु तुरंत प्रवावते बंद करंदे होकम जारी कर देते गया करनों वेलफेर सोसाइटी की और से माता गुजर स्वास्थे केंद्र गाउन नियूना उच्चा में डॉक्टर हरपाल सिंग की अगवाई में लोडी क मंतरी चेतन सिंग जोडा माचुरा ने कहा कि पंजाब में और भी फूड प्रोसेसिंग यूनिट स्थापित किया जाएंगे उन्होंने कहा कि ये रोजगार खेती बाड़ी के साथ जुड़ा हुआ है किसानों को फसली जाल में से निकालने के लिए जागरुक किया जाएग उन्होंने कहा कि भगवन्त मान सरकार आम लोगों की सुविधाओं को ध्यान में रखकर काम कर रही है और वे विश्वास दिलाते हैं कि वे हमेशा लोगों की सेवा में हाजिर रहेंगे इस मौके पर विधायक लखवीर सिंग राई ने कैबनेट मंतरी चेतन सिंग जोड़ खोली गई हैं जहां जरूरत मंद लोगों के कार्ड बनाकर उन्हें मुफ्त दवाईयां दे जाती हैं इस दौरान कैबनेट मंतरी की और से गाउं के लिए तीन लाक रुपे की ग्रांट देने का एलान भी किया गया वहीं इस दौरान अलग अलग स्कूलों की लड़कियों कि द्वारा गिक्दा भी पेश किया गया आनतमी समागम में शामिल महमानों को सम्रीती चिन देकर समानित भी गया लाव देशा दी पंजाब के लिएक चले किया महागी थाकि पंजाब्य कसान भी जड़ा ने उन्हें थो बदलाओ बदलके उन्हें भुजई पासि लएक से जेते होना दी आमदन भी चंगी हुबे और अधे ना जड़ा पानी दा जड़ा पदर जड़ा नीमे जा रहा है उतो भी रुख है जासा है कन्नू वेलफर ससेटी वालों जो की पिंजाब सरकार तो और जेस्टर रहा है उदे सबंगे वेचे आज जसी कुछ फिंडानों जेड़े जेसेटी हैं दो डिस्पैंसरी चल रही हैं असी इना लोकानों कहा सी भी ऐसी दीर पर परची दे जो इलाज कर दे हैं ओज तो असी ल जेड़े साधे चुनीदा होस्पिटल ने उना चसी पेज की उनना ता ट्रीटमेंट गाऊंगे बाकी याज जे सरदार जुडे मजरा साब एमेले राई साब आए सी असी उनना बहुत तन्वाद कर दे हैं कि साध्ड़ा उनना ने मानवदाया आखे बात पंजाब की हो रही हो और खेतों की बात ना हो ऐसा हो नहीं सकता क्योंकि पंजाब और हर्याना अनाच के तौर पर पूरे देश का पेट भरते हैं और यहां के किसान अपने आप में ही एक मिसाल है हम बात कर रहे हैं संगरूर के गाउं रोगला की किसान बलविंदर सि जिसने एक अनोखी मिस्साल पैदा की है उन्होंने अपने खेतों में 32 प्रकार के फलों और लगबग दो दर्चन से जादा सब्जियों और डालों की खेती की है इसमें खास बात यह है कि जो 32 प्रकार के फलों की खेती उन्होंने अपने खेत में की है उसमें ज्यादा तर फल दाम सेब कीवी और दूसरे राच्यों की फसले ड्रैगन फ्रूट खजूर और कॉफी के इलावा कई प्रकार के फल लगाए हैं और अब किसान बलविंदर सिंग इससे अच्छा मुनाफ़ा भी कमा रही हैं उसने उन्होंने अपने देड़ एकड़ खेत में सभी फसलें उग अपने अपनों फिजिकली फिट्रेंड बास ते फिर मैं भागवाले पास ते मैं आम से टंद विचे जड़ा यूटूब ते देखके विजड़े उठे फाल लगदे सिफिरोंना नू लांदी बारे सोच्या ते हुन मैं तकि जिवन डेडे कड़ देविच्च्च्च्च् स्टेटां देता हुनि ए जदितना फिर फाल होनी जे एचिवा अमभे झाल इंडिया ते हैं अरूद युड़ा वी हो जड़ा ज़ा ज़िड़ा बादेव युड़ा तोदी अद रिर्म साथी तोड़ा निया के सौथ सट दिया गी ते सेव अखरोट बड़ा मैं थोड़ा पड़ी एखिया थे अगरिए गवी बगर्गर्ई अगेरा अगां ली मेंट किनी कॉं दिया है इन नो अगां ली मेंट किनी कॉंदी यह तरह कोई फरक नहीं बेना को जरनल कर लेना है सब्सक्राइब जिदन दिखेता है ते किरिम नहीं आप यापी करके तियार करके खंदें देजिए इस पर बहुत कटकांते इसे ते होन सी जटो जगा साथ को जादा हुंदी है फरो जमें अलसी बगारा मिथे ते होर बगारा चीज जादा मात्र इस जए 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 आगे जी दोए तरह ने चित्टे काले थे मस्री आगी थे पिछले साल थी तो पाईसी जमें संफ जवाईन ते भाकि इस बगाल ही बिज्जा सी पिछले साल जीरा भी झोड़ा भी जीरा बिज्जां दिस लाह सिको जीरे नूँ जो जो तो ओन टो फाल लगता हुआ बहुत पंचाब की आमादमी पार्टी की सरकार 26 जनवरी से राच्चे में पांट सो महलाक लिनिक खोड़ने जा रही है लेकिन मौझूदा सरकारी चिकितसा तंतर की हालात बद से बत्तर होते नजर आ रही है बात संगरूर के जिला सरकारी अस्पताल की करें तो वहाँ पर डॉक्टरी माफिया का नंगा ना चल रहा है जहां डॉक्टर लैब चालकों के साथ मिलकर मरीजों को लूट रहे हैं गरीब और लाचार मरीज इस लूट का शिकार होने से बच नहीं पा रही जो टेस्ट सरकारी अस्पताल में महिया हैं उनको भी अपनी लालच के लिए डॉक्टर बाहर बनी लैब में भेज रहे हैं लेकिन हद तो तब हो जाती है जब उनको टेस्ट भी उन्हीं लैब में करवाने पड़ते हैं जिसके पास डॉक्टर भेजते हैं उनके कैबिन के बाहर तैनात करमचारी तुरंत पर्ची पकड़कर लैब में ले जाते हैं। वहीं जब इस बारे में मरीजों से बात की गई तो उन्होंने अपनी दुख बरी दास्तान सुनाई। लेकिन सरकारी अस्पताल के अधिकारी वही रटा रटाया जवाब देते रहे। संग्रूर से हल्चल के लिए जस्वीरमान की रिपोर्ट। बार जाने के चार देना बार रपोर्टाओं अपने को निदे रपोर्स देजा के अधिक अधिक ना जब ना चेक अप कुराओं आई थी अमरपृत का खंगुडा को लगई थी अजिटेस्ट चेक अप कुराओं मैं यह ठैस्ट आए महीं ह करते के वहने हो न Carne पोर'll को कुल आवश्य निए तैस्याविON मैं आखे में मैंटेस्टम में दोवारवी भी अधिक चसंद भी जित्तों आशी लिखे कर वांगए ने हिल्वोटरी तो लिए सब्सक्राइब कोई भी प्राइबेट जा अनक्षात्ता व्यक्ति एगा इस तरह दा कारवियों नहीं कर सदेगा सब्सक्राइब करा के बंदी कारवियों तुरांत अज ही सूचत किता जावेगा तेक प्राइबट तौर्टे सरकार वलों जो मानता प्रापत तरह करशना लेब विच्छाएगा ते संगरूर के बाजारों में युवा परिवार सेवा समिती के सदस्यों ने हाथों में तक्तियां पकड़कर लोगों को जागरुक किया इन तक्तियों पर लिखा हुआ था कि पंजाब की जरूरत सेंसर बोर्ड लच्चर गाने बंद करो वह गलत शब्दावली अब नहीं चल जागरुक किया जा रहा है क्योंकि आजकल गानों में लच्चरता और गन कल्चर को बड़ावा दिया जा रहा है वहीं उन्होंने कहा कि इन्हें बंद करवाने के लिए आने वाले दिनों में पंजाब के सब डिप्टी कमिशनरों को मांग पत्र भी दिये जाएंगी जड़े जो सब्सक्राइब गन कल्चर पेश कीता जा रहे हैं जो जो और गन्तेंट है ठीका न उस दे लिए एक सेंसर बनाया जावे जितना फिल्मां देली सेंसर बने आप चैनल दे थूप एसक्टी आप जो पांच साल दा साल दियां बचीयां दे नाल ठीक है ना ना जा बच्चा प्रमोट कर रहे हैं गाने अशा प्रमोट कर रहे हैं गेड़े आज काल दी युवापीडी है उनना फॉलो कर दिया अपने रोल मोडल बन दिया ते जिमें आज काल आपां देख दे यां भी गन्त कल्चर दे नाल गाने यां दे विच जो गैंस्टर ने उनननो फ प्रमोट किता जाना दा तो दे नाल अपां देख देख दे विच एक प्रशे निउस में शूट करता चोट चोटे बच्चे ने अपना बेड़ा घर कर रहे हैं उत्तर भारत में सर्दी ने अपना सितम दिखाना शुरू कर दिया है पहाडों में जमकर बरवबारी हो रही ह सैलानी पहाडों की और रुक कर रहे हैं तो वहीं मैदानी इलाकों की बात की चाए तो वहां भी पारा जीरो डिगरी के पास है और खेतों में कोहरे की सफेद चादर बिच चुकी है अगर बात की चाए पंजाब के संगरूर की तो संगरूर में लगातार तीन निन से पारा साफ दिखाई देगी किसानों की अनुसार गिहूं और गन्य की फसल के लिए तो यह ठंड और कहरा फायदे मन्द है लेकिन छिन किसानों ने अलु की फसल लगाई हुई है उनका काफी स्टर पर नुकशान हो रहा है क्यूंकि कुहरे के कारण आलु की फसल के उपर जमी परत के कारण आलू का साइज बढ़ना रुक जाता है और उसकी बेल कोहरे के कारण सूख जाती है जिस कारण उनका काफी नुक्सान हो रहा है सुग्रूर से हल्चल के लिए जस्वीर मान की रीपोर्ट पिसले तिन दिना तो जड़ा कोरा लगातार पहरे है तेड़ा आज जब टंपरेचर एक काल जीनों से की फैदेने की निक्सान है यह जड़ी अपनी कणकते गरने दी फासल है यह दे वास्तेता है गा ठीक है लेकन जड़ी यह में अपने अलू हो गए जा सब्जियां या जड़ी निक्सान है लगवा गत्तिन चार दिना तो यह लगातार कोरा पहरे है टेंपरेचर बहुत डिगे होए ने ठंड़े कारना सो बकी जड़ी सरों है वो मतलब जड़ी तोड़ी पिशेतियों देवास्ते ता कुछा तक ठीक है लेकन जो सरों पक चुकी जा फरियां पहुंच लिए उन्हों निक्सान है जी को रेदा जादा जीवे कास्त गाल की ती अब दारू जड़ी भारमदा कम आरे सी देख रहे हैं खेज़े बच्छे बरसीन अगेरा था की आजी हाँ बरसीन बहुत जादे निक्सान हो रहे हैं जी को रेदा उठड़ी दे रहे हैं जो कसान अब सबंदत कोई बीटन देने उन्हाँ वास्ते कोशा हाथ तक फैदा जी कोशा तक नक्सान विया जाए जाए जी को रेदी कारने साथ भी ठार जांदेने ते कम करना बहुत अख़ा हो जाए पहली गलता जाए निक्सान बहुता इस को रिदा फसलन जद्दा के आलू दी होई एने ते पर सीन नुटे स्वरों इननों इना बहुत अफसान आई ते कम करना बहुत अख़ा है यह दिए सेनियर सेकेंडरी स्कूल चाल अंदर में सिवल अस्पताल के डॉक्टरों की टीम ने बच्चों का निशुलक मेडिकल चकप केंप लगाया जिसका आफधानिया बरतनी चाहिए इसकी जानकारी भी दी इस मौके पर स्कूल के सभी स्टाफ सदसे मौजूद रहे जारंदर से हल चल के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट और अबंत में हल्चल की गतिविदियों पर एक नजर फिर से नभम लेर कोटला चुंगी के नस्दीक तेज रफ्तार स्कॉर्पियो गाडी ने अक्तिवा सवार दो व्यक्षियों को मारी टक्कर दोनों की हुई मौद सब्डिविजन तलवंडी साबों के गाउं गाटवाली में एक युवक में फंदा लगाकर की आदमत्या दो बार आईलिक्स में सेल होने से था परेशा जो जार सिंग नगर में मोटर साइक्ल सवार दो नौजवान एक महिला के कान की बालियां जपचकर हुए फरार पुलिक चांट में जोती है इसके साथ ही अब तक की गतिविदियां समाप्त होती है और ताजा चौनकरी के लिए देखते रहे हैं हल्चर कर दो